नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं अपने बीएसटीसी और पीटीटी लेवल का जो मेन मुख्य जो टॉपिक है अपना शिक्षण अभिक्षमता, मतलब कि टीचिंग एप्टीट्यूड आज अपन पढ़ने वाले। दोस्तों वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना, आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है। आज अपन कुल है जो 30 महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट अपने एग्जाम की दृष्टि से होने वाले हैं। तो दोस्तों आप यदि RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भाई सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल प्रेस जो घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस जरूर करें, ताकि हमारे यहाँ से जो भी नई नई वीडियो आए आपके लिए वो है जो आप तक जल्दी से पहुंच जाए। तो दोस्तों आप सभी है जो शेयर भी जरूर करें, Whatsapp Group में भी जरूर जुड़े और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़े दोस्तों, और जो इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ वहां से आप जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अपन स्टार्ट करते हैं आज की क्विज को, और लास्ट में जरूर बताना आप सभी के आपके कितने प्रश्न हैं जो सही होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आज के Model Paper का पहला प्रश्न। दोस्तों सभी से रिक्वेस्ट है, सभी जवाब देंगे साथ साथ में। और दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, किसी सामूहिक लक्ष्य की प्राप्ति के लिए नेतृत्व का होना आवश्यक है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है आ, प्राय, हाँ, कदापि नहीं या कह नहीं सकते। तो दोस्तों यहाँ पर प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए आप है जो इसका जवाब देंगे। किसी सामूहिक लक्ष्य की प्राप्ति के लिए नेतृत्व का होना आवश्यक है, बिल्कुल दोस्तों, तो हाँ बिल्कुल राइट आंसर आपका दो नंबर पे हो जाएगा, मतलब कि बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है अपनी स्क्रीन पर, नेता अपने समुदाय का होता है। तो दोस्तों नेता अपने समुदाय का है जो क्या होता है ये बताना है आपको। नेता अपने समुदाय का है जो दोस्तों को क्या होता है, प्रतिनिधि होता है ना, सभी को पता होना चाहिए। तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, मतलब सी ऑप्शन, मतलब कि तीन नंबर ऑप्शन जो है प्रतिनिधि हो जाएगा राइट आंसर। ये दोस्तों अपन ने पहले भी क्वेश्चन पढ़ा था। दोस्तों अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, और अगला प्रश्न ये है कि 103 नंबर पे, मतलब तीसरा क्वेश्चन, हमारे समाज की निम्नलिखित समस्याओं में से कौन सी समस्या है, हमारे समाज की पूछा है दोस्तों, ठीक है। तो राइट आंसर आपका देखिए सबसे अधिक शिक्षा से संबंधित है, या वृद्धि व्यक्तियों की समस्या है, बढ़ता पाश्चात्य प्रभाव, या फिर संयुक्त परिवार का टूटना। तो दोस्तों इनमें से आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो होगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है दोस्तों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद है जो आप इसे कह सकते हैं संयुक्त परिवार का टूटना। तो दोस्तों लेकिन आपका यहाँ पर तीन नंबर यदि मिले तो आपको है जो सी ऑप्शन में ही मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों अगर आप में से किसी को पता नहीं है कि आपको शिक्षण अभिक्षमता में किस प्रकार से देखिए दोस्तों सबसे पहले जो भी आ, जो उचित होगा, ठीक है, सबसे जो सही होगा ऑप्शन में, सभी ऑप्शन में आपको यहाँ पर नंबर मिलेंगे, अंक मिलेंगे दोस्तों जो भी आप करेंगे। लेकिन जो सबसे सही वाला करेंगे तो उसमें आपको तीन नंबर मिलेंगे, और उससे कम वाला करेंगे तो आपको उसमें दो नंबर मिलेंगे, और उससे कम वाला करेंगे तो एक नंबर, और जो सबसे खराब सबसे गलत वाला आप करते हैं तो वहां पर आपको जीरो नंबर मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये रहता है रेशियो जो कि शिक्षण अभिक्षमता के अंकों का रेशियो होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए तो अगला प्रश्न है दोस्तों 104 नंबर पे, और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि कंटिन्यू देखते हुए लास्ट तक है जो आप बने रहे, ताकि आपके जो है ये जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है तो दोस्तों थोड़ी सी अपनी क्वालिटी को, अपने वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए यदि आपको अच्छे से नहीं दिखे तो, बट पूरी पूरी जरूर देखना दोस्तों। 30 क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए होने वाले दोस्तों, ठीक है। तो साथियों शिक्षा सबके लिए उपलब्ध हो, इसके लिए सबसे अच्छा उपाय कौन सा है? काफी का सही जवाब तो आ ही चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा सभी बच्चों को विद्यालय में लाया जाए, ठीक है। और आपका मतलब तीन नंबर यदि लाने हैं तो आप इस पर है जो क्लिक करेंगे, मतलब कि बी ऑप्शन, ठीक है दोस्तों, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। और गरीब बच्चों को आर्थिक सहायता दी जाए और अधिक विद्यालय खोले जाए, यदि इनमें से भी बा, बाकी की बात करें तो दो नंबर पे आपका ये हो जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अपन है जो उचित वाला और सबसे फर्स्ट वाला क्वेश्चन ही चुनेंगे, यहाँ पर बाकी को अपन ध्यान में नहीं रखेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो एडवांस यदि पढ़ा जाए तो एडवांस भी कुछ नहीं है इतना, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा गुण अपने छात्रों में सर्वाधिक पसंद करेंगे? देखिए आप शिक्षक हैं और निम्नलिखित में से कौन सा गुण अपने छात्रों में आप सर्वाधिक पसंद करेंगे दोस्तों? पांचवा प्रश्न राइट आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। ये प्रश्न भी अपन कई बार पढ़ चुके हैं दोस्तों, बड़ा ही आसान प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है, कई बार ये अपन पढ़ चुके हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है 106 नंबर पे, मतलब कि अपन ये Model Paper अपना जो है इस प्रकार से सबसे पहले शिक्षण अभिक्षमता आता है, उसके बाद है जो जैसे कि भाग बी में या पार्ट बी में जीके आता है, उसके बाद है जो ये आता है दोस्तों, ठीक है। तो इसके भी 50 क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं एग्जाम में। कौन सी प्रारंभिक क्रिया कक्ष आरंभ करने के लिए सबसे कम उपयुक्त है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर झंडे का अभिवादन या गृह कार्य देना या दिनचर्या की रूपरेखा बनाना या संक्षिप्त शैक्षणिक प्रतियोगिता कराना। दोस्तों क्या पूछा है कि कौन सी प्रारंभिक क्रिया कक्ष आरंभ करने के लिए सबसे कम उपयुक्त होती है? तो दोस्तों आपका राइट आंसर तो है जो यही हो जाएगा ना, बिल्कुल बी ऑप्शन, गृह कार्य देना, ये दोस्तों बिल्कुल है जो कम उपयुक्त होता है 104 का, 106 का दोस्तों। ऐसे प्रश्न भी दोस्तों कई बार पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान में रखेंगे ऐसे प्रश्नों को दोस्तों। 107 नंबर पे आपकी राय में शिक्षक में नेतृत्व हेतु क्या आवश्यक है? दोस्तों सभी जवाब देंगे जो भी लाइव जुड़े हुए हैं मेरे साथी भाई ने।
ठीक है, तो ए ऑप्शन है लज्जाशील प्रकृति, बी ऑप्शन है साहस, ऊंचा कद या बहिर्मुखी। तो साथियों राइट आंसर है जो कौन सा हो जाएगा, सातवें प्रश्न का राइट आंसर आपका हो जाएगा आ, मतलब कि बहिर्मुखी है जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन जिन्होंने भी चुना। दोस्तों शिक्षण अभिक्षमता की क्विज है, यदि इनमें से आपको कुछ डाउट लगे कि इस प्रश्न का ये आंसर नहीं है तो दोस्तों मुझे आप पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं, आप ग्रुप में भी कर सकते हैं। तो दोस्तों कहीं से भी आप मुझे मैसेज या कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं उस पर सुधार लाने की कोशिश करूंगा यदि होगा। यदि आपको डाउट लगे कि ये आंसर सही नहीं है तो मैं भी कोशिश करूंगा कि यदि वो सही नहीं है तो सही करने की कोशिश करूंगा, यदि वो सही है तो मैं आपको समझाने की भी कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों, आठवां प्रश्न है, आ, समाज में सामाजिक परिपक्वता प्राप्त करने हेतु शिक्षक को सामाजिक मनोविज्ञान का ज्ञान होना आवश्यक है। तो दोस्तों संभवत है या कुछ नहीं कहा जा सकता, या नहीं या हाँ। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर तो हो जाएगा डी ऑप्शन, सभी का सही उत्तर होना चाहिए। ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न दोस्तों यहाँ पर देखिए क्विज में सभी ध्यानपूर्वक प्रश्नों को पढ़ते हुए अपन आगे बढ़े तो अच्छा है, ठीक है ना। चलिए तो दोस्तों अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। अगला प्रश्न ये कि एक घनिष्ठ संबंध है, एक घनिष्ठ है जो संबंध है अभिभावकों तथा बच्चों की चोच में, या फिर शिक्षक एवं शिक्षाविद के मध्य, या फिर नियोजित एवं अनियोजित स्कूल ज्ञान में, या फिर स्कूल तथा समाज में। तो दोस्तों यही आंसर हो जाएगा आपका है जो कौन सा डी ऑप्शन, स्कूल तथा समाज में हो जाना चाहिए दोस्तों। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर। दोस्तों अच्छे से नहीं देखे तो क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, मैं अभी से कह रहा हूं आपको। अच्छा दोस्तों, गैर औपचारिक शिक्षा को देखिए ए ऑप्शन पढ़ रहा हूं मैं, सामाजिक संस्था द्वारा आयोजित किया जाता है, या फिर परिवार, समाज, धर्म आदि द्वारा दी जाती है, आदि द्वारा दी जाती है, मतलब औपचारिक शिक्षा को, गैर औपचारिक शिक्षा को, या फिर इसका पाठ्यक्रम निश्चित नहीं होता, या ज्ञान प्राप्ति इसका ध्येय नहीं होता। तो दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा आप पर कौन सा, बी ऑप्शन होगा। ठीक है, तो परिवार, समाज, धर्म आदि द्वारा दी जाती है दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि सभी को आज की क्विज पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही तो दोस्तों लाइक जरूर कर दीजिए अपनी आज की क्विज को। ठीक है, 111 नंबर में मतलब कि 11 क्वेश्चन है दोस्तों, किसी व्यक्ति को अध्यापक के रूप में सफलता मिलने की संभावनाएं अधिक होगी यदि वह व्यक्ति अध्यापक के परिवार से संबंध रखता है, या बी ऑप्शन है कि अध्यापन में प्रशिक्षण प्राप्त कर चुका है, या फिर नैतिक मूल्य और अच्छा चरित्र रखता है, या फिर अपनी अध्यापन सामग्री को उचित रूप से व्यवस्थित कर सकता है और उसे प्रभावशाली ढंग से विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत कर सकता है। दोस्तों ऑप्शन काफी बड़े हैं, ठीक है, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों डी ऑप्शन ही हो जाएगा।
अपनी अधीनता सामग्री, अध्यापन सामग्री को उचित रूप से व्यवस्थित कर सकता है और उसे प्रभावशाली ढंग से विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत कर सकता है। तो दोस्तों ये आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे प्रश्न भी दोस्तों कई बार एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, तो दोस्तों प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है ध्यानपूर्वक पढ़ने की चेष्टा रखें, है ना। दोस्तों अगला प्रश्न है, प्रभावकारी अध्यापन निम्न में से किसका एक फलन है? दोस्तों कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। देखिए प्रभावकालीन प्रभावकारी अध्यापन निम्न में से किसका एक फलन है, जैसे स्पष्ट तथा यथातथ्य संप्रेषण, कक्षा में पूर्ण अनुशासन या नियमित अध्यापन, या फिर विद्यार्थियों द्वारा स्व अध्यापन, अध्ययन या अध्यापन। तो दोस्तों राइट आंसर तो आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, ए ही होगा ना बिल्कुल दोस्तों। यहाँ पर राइट आंसर जिन्होंने भी चुना है ए ऑप्शन होगा, स्पष्ट तथा यथातथ्य संप्रेषण हो जाएगा। दोस्तों मैंने आपसे बिल्कुल बात कही थी कि अपन संप्रेषण और अधिगम जो है ये अपन अच्छे से पढ़ेंगे थ्योरी के माध्यम से, लेकिन उसके लिए दोस्तों अलग से टाइम मैं अवश्य निकाल कर लेकर आऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो अवश्य बने रहे आप, ताकि कभी भी है जो वो वीडियो आपके लिए थ्योरी की वीडियो शिक्षण अभिक्षमता की लेकर आऊं। दोस्तों अगला प्रश्न है, आप किस स्तर की योग्यता के विद्यार्थियों को पढ़ाना पसंद करेंगे? औसत योग्यता से अधिक, औसत योग्यता के, या फिर औसत योग्यता से कम, या फिर मिश्रित योग्यता के। तो दोस्तों यहाँ पर तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है और आसान आंसर भी हो जाएगा, डी ऑप्शन ही होगा ना, मिश्रित योग्यता के दोस्तों। तो राइट आंसर बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अच्छा अध्यापन किसका परिणाम है? दोस्तों अध्यापन ट्रेनिंग नहीं, अनुभव क्या नहीं, ये भी नहीं होगा। विषय वस्तु पर अधिकार और अच्छा संप्रेषण क्या बात है, ये तो हो जाएगा आपका बी सी ऑप्शन। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। बच्चों से मित्रतापूर्ण व्यवहार ये भी नहीं होगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, पंद्रहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सभी जवाब देने की चेष्टा करें। आ, किस राज्य में सबसे अधिक पत्रिकाएं जनता को सूचनाएं सूचना के लिए निकाली जाती है? तो दोस्तों किस राज्य में सबसे अधिक पत्रिकाएं, ऐसा प्रश्न दोस्तों पूछा जा सकता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, तमिलनाडु। दोस्तों अगला प्रश्न है, और सभी आपको दिखेंगे या नहीं, बिल्कुल दिख जाएंगे आपको सभी, है ना। तो दोस्तों 116 या 16 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर, यदि मेरे विद्यालय के अधिकांश साथी अपने कक्षाएं नियमित रूप से चला नियमित रूप से नहीं लेते हैं तो मैं कब मैं भी कब कक्षाएं नियमित रूप से नहीं लूंगा, प्रधानाध्यापक से उनकी शिकायत करूंगा, अपनी कक्षाएं नियमित रूप से लेता रहूंगा, अपनी कक्षाएं नियमित रूप से लेता रहूंगा। तो दोस्तों ये तो है जो सी और डी तो सेम ही हो गया, तो इसका राइट आंसर दोस्तों है जो कौन सा हो जाएगा, 116 का बिल्कुल है जो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आगे और भी है लिखा हुआ दोस्तों, ठीक है। आ, अपनी कक्षा नियमित रूप से लेता रहूंगा, और क्या है पूछा है, और अपने कुछ मित्र अध्यापक को नियमित रूप से कक्षाएं लेने हेतु मनाऊंगा। तो दोस्तों आपका ये आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। क्षमा चाहता हूं ये आपको पहले नहीं दिखा पाया। तो दोस्तों जिन्होंने भी डी ऑप्शन चुना है ना, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये थोड़ी सी बाद में है जो आपको लाइन दिखाई गई, कोई बात नहीं दोस्तों, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों 117 पे, लक्ष्य प्रधान संप्रेषण ही सार्थक होता है। दोस्तों संप्रेषण के है जो कम से कम चार से पांच क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं इसमें, ठीक है, तो जरूर ध्यान रखें और थ्योरी यदि आप समझ पाते हैं तो अच्छे से समझिए, और उसके बाद है जो कैसा भी प्रश्न आ जाए वहां पर तो दोस्तों अपन झटके से करेंगे। बिल्कुल लक्ष्य प्रधान संप्रेषण ही सार्थक होता है, क्या इस कथन से आप इस कथन से पूर्ण सहमत हैं? दोस्तों सहमत असहमत के भी तीन से चार प्रश्न पूछे जाते हैं, तो दोस्तों ये भी ध्यान रखें आप, ठीक है। आर्थिक आंशिक सहमत है, आंशिक असहमत है, इनमें से कोई नहीं, तो दोस्तों आपका पूर्णतः सहमति हो जाएगा। दोस्तों ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न ये है कि अठारह नंबर, यदि अध्यापक छात्र के प्रश्न का उत्तर देने में असमर्थ हो तो उसे चाहिए कि वह कहे कि वह जानकारी प्राप्त करने के बाद उत्तर देगा, या छात्रों को गृह कार्य में दे देगा, या फिर कक्षा में ही उत्तर देने का प्रयास करेगा, या कहे कि प्रश्न ही गलत है। तो दोस्तों कौन देता है सबसे पहले राइट आंसर? इसका बहुत ही आसान प्रश्न है, बिल्कुल ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कहे कि वह जानकारी प्राप्त करने के बाद उत्तर देगा। तो दोस्तों ये तो अपन कई बार पढ़ भी चुके हैं, बिल्कुल जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना है ना, वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न 119 पे या 19 पे, शिक्षण की उत्तम प्रणाली, उत्तम प्रणाली वह है जिसमें जिसमें प्रश्नोत्तर की आवश्यकता न पड़े, अध्यापक छात्रों से प्रश्न पूछे या छात्र अध्यापक से शंका समाधान करे नहीं। तो दोस्तों यहां पर राइट आंसर कौन सा होगा? सभी जवाब देवे, बिल्कुल अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछे। तो दोस्तों डी ऑप्शन मतलब कि number four, number four option बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने भी चुना बिल्कुल वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की ओर, बीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों। आज अपन तीस क्वेश्चन पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले जो कि आपके लिए और एग्जाम के लिए। दोस्तों आपको एक कार्यक्रम में मुख्य अतिथि बनाया, आप है जो वहां पर देर से पहुंचकर माफी मांगेंगे, कदापि नहीं करेंगे ऐसा, तो समय पर पहुंचेंगे क्या? बिल्कुल है जो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी को देखने की आवश्यकता ही नहीं। दोस्तों यदि ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं आप तो अवश्य सही करेंगे, ये मेरी सौ परसेंट गारंटी आपको मैं देता हूं। यदि आपका मन कहीं है और आप प्रश्न को बार बार रिपीट कर रहे हैं, बार बार पढ़ रहे हैं और उसे देखिए दोस्तों रीजनिंग है, शिक्षण अभिक्षमता, इसे आपको ध्यान में रखते हुए प्रश्न को पढ़ते हुए उसके बाद ये जो आंसर देना चाहिए। दोस्तों अगला प्रश्न इक्कीसवां, कक्षा में शिक्षण हेतु प्रवेश करने से पूर्व मैं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी से कुछ देर बाद बुलाने के लिए कहूंगा, दर्पण में अपना चेहरा निहारूंगा, आज के पाठ की शिक्षण सहायक सामग्री साथ लेकर जाऊंगा, अपनी पाठ्य योजना व्यवस्थित करूंगा। तो दोस्तों इसमें संकोच करने की आवश्यकता नहीं है, कितना आसान प्रश्न है, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी का हो जाएगा ना, अपनी पाठ्य योजना व्यवस्थित करूंगा। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान था बिल्कुल। अगला प्रश्न है दोस्तों 122 नंबर या 22 नंबर क्वेश्चन पे ये क्वेश्चन है दोस्तों।
राइट आंसर, आपकी राय में शिक्षकों को समय पर विद्यालय आना चाहिए, समय पर आना जरूरी नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता। आ, समय पर आने पर छात्र भी समय पर आएंगे, यह उनका कर्तव्य है, यह सभी का अपना अपना दृष्टिकोण है, यह भी नहीं होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ पर है ना बात करें यह उनका कर्तव्य है या समय पर आने पर छात्र भी समय पर आएंगे, तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका ये हो जाएगा, समय पर आने पर छात्र भी समय पर ही आएंगे। तो दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद आपका यह उनका कर्तव्य है दोस्तों, ये आपका मतलब कि तीन ऑप्शन राइट होगा, लेकिन सबसे फर्स्ट में दोस्तों बी ऑप्शन ही होगा, ये जरूर ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा सा है जो आपको लाइट दिख रहा होगा ये प्रश्न 123 नंबर पे, आज की संपूर्ण शिक्षा प्रणाली सैद्धांतिक तथा उद्देश्यहीन हो गई है, इस कथन से आप सहमत हैं? कितना आसान प्रश्न है यार, सभी बताएंगे आप पर जो भी लाइव जुड़े हुए, बहुत ही आसान प्रश्न है। आंशिक रूप से असहमत है या असहमत है या फिर संभवत है दोस्तों। आज की संपूर्ण शिक्षा प्रणाली सैद्धांतिक तथा उद्देश्यहीन हो गई, इस कथन से आप बिल्कुल दोस्तों असहमत होंगे, इस कथन से आप स्वयं तो असहमत ही होंगे, सहमत नहीं होंगे, बिल्कुल सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने भी सहमत चुना बिल्कुल गलत आंसर होगा, असहमत होगा यहाँ पर। दोस्तों एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन, आजकल विद्यार्थी आजकल विद्यार्थी कोचिंग सेंटर जाते हैं, यह अच्छा नहीं है, क्योंकि देखिए ये विद्यार्थी को स्व अध्ययन से हतोत्साहित करते हैं, ये बहुत महंगे हैं, ये अध्यापकों को विद्यालय में पढ़ाने से हतोत्साहित करते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों ये अध्यापकों को विद्यालय में पढ़ाने से हतोत्साहित करते हैं, तो दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा सी ऑप्शन, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों 125 नंबर पे क्वेश्चन है, सभी ऑप्शन आपको दिख रहे हैं अच्छे से, और निम्न में से किस कथन से आप सहमत हैं? दोस्तों कैसा प्रश्न पूछा है, देखिए पूरा, पूरे आपको ऑप्शन दे दिया यहाँ पर, तो राइट आंसर देंगे ना सभी। अध्यापक को अध्यापक ही रहना चाहिए, अन्यथा सफलता नहीं मिलेगी, या अध्यापक जीवन पर्यंत विद्यार्थी बने रहते हैं, या अध्यापक जीवन पर्यंत विद्यार्थी नहीं बन सकते। यदि अध्यापक जीवन पर्यंत विद्यार्थी बनेगा तो सफलता अवश्य मिलेगी। तो दोस्तों यही तो हो जाएगा आपका राइट आंसर डी ऑप्शन, ठीक है। निम्न ऐसे ये कथन है से इस कथन से बिल्कुल सहमत है अपन, ठीक है। बाकी यदि आपको कुछ डाउट है तो दोस्तों जरूर आप लिखे कमेंट सेक्शन में, बाहर आके वीडियो कंप्लीट होने के बाद संख्या और कमेंट जरूर करें, प्रश्न संख्या और उसके बाद है जो प्रश्न जरूर लिखे, मैं उस पर है जो सुधार करने की जरूर कोशिश करूंगा। दोस्तों अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर पे, निम्न में से विद्यालय का कार्य नहीं है। तो दोस्तों शिक्षा का दायित्व निभाना, स्थायी भाव का निर्माण या समाज की निरंतरता को बनाए रखना, या फिर सांस्कृतिक विरासत की रक्षा करना। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, सभी जवाब देवे और बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, स्थायी गांव का निर्माण करना हो जाएगा। निम्न विद्यालय का कार्य ये नहीं है, ये सरपंच का कार्य है, ठीक है।
दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर पे, बालक के विकास में सर्वाधिक योगदान होता है धनवान माता पिता का, पाठ्य पुस्तकों का, या अच्छे विद्यालय का, या योग्य एवं समर्पित शिक्षकों का। तो दोस्तों एक सौ सत्ताईस का राइट आंसर योग्य एवं समर्पित शिक्षकों का हो जाएगा। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर पे, किस अवस्था में बालक में सूक्ष्म चिंतन का विकास हो जाता है? जैसे कि ये ऑप्शन है शिशु अवस्था, किशोर अवस्था, बाल्य अवस्था, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं तो होगा नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल, जिन्होंने भी चुना है सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला प्रश्न है उनतीस नंबर पे, आज के अपने कुल है जो तीस क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छात्रों की कक्षा में निंदा नहीं करनी चाहिए। देखिए दोस्तों ये तो राइट आंसर ही है, ये प्रश्न भी ऐसा ही पूछा है। देखिए बहुत ही आसान प्रश्न लग रहा है मुझे, क्योंकि इससे कोई लाभ नहीं, इससे शिक्षण कार्य में व्यवधान पड़ता है, इससे छात्र का मनोबल गिर जाता है, इससे छात्रों में अनुशासन नहीं रहता। तो दोस्तों राइट आंसर आप एक बार जरूर है जो विश्लेषण करके जरूर बताएं, सभी बताएं बिल्कुल। तो दोस्तों शिक्षण कार्य पर व्यवधान तो पड़ता ही है, लेकिन उससे पहले इससे छात्र का मनोबल गिर जाता है। तो दोस्तों आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है जो इसमें ये कह सकते हैं कि इससे छात्रों में अनुशासन नहीं रहता, ये कह सकते हैं बिल्कुल। बट दोस्तों आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी जवाब देंगे। तीस नंबर क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज की क्विज का। दोस्तों यदि क्विज पसंद आई है तो लाइक जरूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना इस क्विज को कंप्लीट देखने के बाद। यदि आप में से, मेरी रिक्वेस्ट है सभी से, यदि आप में से पहले ही यदि कोई शेयर कर देते हैं तो आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और लेकिन आप शेयर नहीं कर पाते तो बाद में तो करना संकोच मत करना, है ना। तीस नंबर क्वेश्चन है, छह से ग्यारह वर्ष की आयु वर्ग वाले बच्चों में जल्दी याद करने, योजना और प्रबंध करने की प्रवृत्ति होती है, जिसे कहा जाता है उद्योग, व्यापार, स्वायत्तता या उत्पादकता। कितना आसान प्रश्न है, बहुत ही नया प्रश्न दोस्तों मिला हुआ है ये अपने अपन के लिए, ठीक है। तो दोस्तों है जो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा यदि आप ये करते हैं तो। तो दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए आपकी आज की क्विज को और जरूर बताएं कि आज आपको है जो आज की क्विज कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो जरूर लिखिएगा अच्छी क्लास लगी आपको। और दोस्तों कल का प्रश्न आपके लिए क्या था, कल ये प्रश्न था, आज का नहीं कल। कल ये प्रश्न क्या था कि दोस्तों मेवाड़ में सबसे पहले नौकरशाही का गठन किस शासक ने किया। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर बिल्कुल है जो जो था राव अल्लट था दोस्तों, ठीक है। और जिसे दोस्तों अलर्ट हो जाएगा वो तो इसका आंसर जिसमें से सबसे फर्स्ट में जो चुना था यहाँ पर राइट आंसर वो मैं आपको यहाँ पर क्लियर करवा देता हूँ, बता देता हूँ। जो भी फर्स्ट आए थे यहाँ पर सबसे पहले राम जस सालवी भैया जी बिल्कुल ए फर्स्ट ऑप्शन <clears throat> फर्स्ट नंबर पे बिल्कुल, सेकंड राम राज मेघवंशी भैया जी बिल्कुल सेकंड आए और थर्ड आए राजेश माली भैया जी बिल्कुल अलहट। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड बिल्कुल आप सभी ने बिल्कुल राइट आंसर किया। वैसे जिन्होंने भी यहाँ पर चुना है ना, जैसे सुमित शर्मा या ललित कुमार मीना भैया जी बिल्कुल जिन्होंने भी चुना है ना, मानवी मनु सिस्टर और जसवंत सिंह सोलंकी, बिल बुलबुल शेखावत, जो भी जिन्होंने भी उर्मिला शर्मा, बिल्कुल जिन्होंने भी चुना है यहाँ पर सभी का राइट आंसर था। और बाकी और भी है जो लगभग है जो पैंतीस जनों ने चुने थे बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है। तो दोस्तों देख लेते हैं आज के क्वेश्चन को, देखते हैं आज है जो सबसे पहले कौन चुनता है राइट आंसर। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन है आपके लिए, मैं यहाँ पर लिख देता हूं, सभी जवाब देंगे। देखिए दोस्तों इतना ही लिखूंगा, जिलानी माता का मंदिर जो है, जिलानी माता है जो कहां पर पूजी जाती है दोस्तों ये बताना है आपको। जिलानी माता किस क्षेत्र की देवी है या पूजी जाती है जिलानी माता दोस्तों, ठीक है। मतलब कि आपको जिला बताना है यहाँ पर, जिलानी माता किस जिले में पूजी जाती है या किस जिले की लोक देवी है दोस्तों ये बताना है, जिन्हें भी पता हो, ठीक है दोस्तों। तो सभी लिखेंगे, उम्मीद करता हूं कि सभी को पता होगा। यदि पता नहीं है तो दोस्तों कल अपन इस पर है जो बिल्कुल सॉल्यूशन करेंगे। तो दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत आभार, बने रहे आपके अपने यूट्यूब चैनल के साथ। और सुबह अपन जयपुर का इतिहास पढ़ेंगे दोस्तों, जयपुर का इतिहास पार्ट टू पढ़ेंगे सुबह, सभी लाइव जरूर जुड़े दोस्तों। और दोस्तों आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो यदि आप क्लास देखते हैं, यदि आप अच्छे से बीएसटीसी और पीटीटी की तैयारी करना चाहते हैं तो दोस्तों प्लीज आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को कंप्लीट जरूर देखा करें यार, क्योंकि देखिए आप कंप्लीट नहीं देखते हैं फिर आ जाते हैं चैनल पर, आप उस वीडियो पर क्लिक करते हैं, आधी देखते हैं फिर पूरी नहीं देखते हैं, ना तो आप उसका टेस्ट अच्छे से दे पाते हैं, ना आपके कुछ है जो वो पल्ले भी, मुझे नहीं लगता कि आपके कुछ पल्ले भी पड़े। तो दोस्तों मेरी पुनः आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को यदि आप अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो दोस्तों प्लीज़ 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 सभी से रिक्वेस्ट है, अच्छे से पढ़ाई करें और अच्छे से कंप्लीट वीडियो को देखा करें। हम यहाँ पर आपको कंप्लीट पूरी मेहनत के साथ जी तोड़ के आपके लिए मेहनत करें दोस्तों। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप भी अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए आप भी अच्छे से प्रिपरेशन करें। आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत आभार एवं धन्यवाद।